हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आज मैं आपके लिए B A Part 3rd का जो Sociology फर्स्ट का पेपर होने वाला है उसके कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेके आया हूँ। एग्जाम की दृष्टि से काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो इनको अच्छी तरीके से आप तैयार कर लेना। इसमें मैं आपको बता दूँ कि आपका पेपर है वो आपको सबको पता होगा डेढ़ घंटे का होता है, और जो आपका सौ नंबर का पेपर है वो आपको फिफ्टी परसेंट मतलब पचास नंबर का करना होता है। तो इसमें कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो इनको आप अच्छी तरीके से तैयार कर लीजिए। इसमें देखो आपका जो फर्स्ट पार्ट जो होगा, इसमें देखो आपके स्टार्टिंग के बीस परसेंट है वो कंपलसरी होते हैं, और इनमें आपको एक एक नंबर के क्वेश्चन है और इनके आपको आंसर देने हैं। इसमें देखो आपका जो पहला क्वेश्चन है, वर्ग संघर्ष का अर्थ बताइए, दुर्खीम द्वारा प्रतिपादित सामाजिक तथ्य के प्रकार लिखिए, वैधानिक सत्ता क्या है इसके बारे में लिखना है, गिडेंस के अनुसार आधुनिकता को परिभाषित कीजिए, नागरिक समाज का अर्थ लिखिए, वस्त्रहीन क्या है इसके बारे में लिखना है, अलगाव का अर्थ बताना है, आधिपत्य से आप क्या समझते हैं इसके बारे में आपको बताना है, तार्किक क्रिया का अर्थ बताना है, मैक्स वेबर का जन्म कब और कहाँ हुआ। उसके बाद देखो किन्हीं दो पुस्तकों के लेखक के नाम बताइए। यहाँ पे देखो ये कुछ क्वेश्चंस दिए हुए हैं, ये पुस्तकों के नाम दिए हुए हैं और इनके लेखक आपको बताने हैं। देखो the communist manifesto, caste class and occupation, prison notebook, the rules of sociological method, the Protestant ethic and the script of capital capitalism, ये सारी की सारी जो बुक है इनमें से किन्हीं दो के आपको राइटर के नाम लिखने हैं। उसके बाद देखो अगला जो क्वेश्चन है आपका, इसी में निम्नलिखित अवधारणाओं के लेखक बताइए। मतलब ये जो अवधारणा है इनके लेखक आपको बताने हैं कि राष्ट्रवाद की अवधारणा किसने दी, सावयवी एकता की अवधारणा किसने दी, भारतीय साधु की अवधारणा किसने दी, परंपराओं का द्वंद्व अवधारणा किसने दी, और संप्रेषणीय क्रिया ये अवधारणा किसने दी। तो इस तरह का ये आपका फर्स्ट प्रश्न है। इसमें देखो आपके बीस क्वेश्चन है एक एक नंबर के, तो उनके आंसर आपको देने हैं। इसमें देखो मैं आपको बता दूं कि कोई से भी आप पचास नंबर के करने हैं, चाहे बीस वो कर लो, कोई से भी आपको पचास नंबर कंप्लीट करने हैं बस, कैसे भी करके, है ना। उसके बाद देखो सभी दस परसेंट अनिवार्य है, प्रत्येक प्रश्न दो अंक का। एक बात और बता दूं मैं, ये नहीं है कि आप इनमें से दो चार कर रहे हो ऐसा करके पचास नहीं करने हैं। अगर आप फर्स्ट क्वेश्चन कर रहे हो तो फर्स्ट पूरा करना पड़ेगा, सेकंड कर रहे हो तो सेकंड पूरा करना पड़ेगा। ये नहीं है कि दो क्वेश्चन इसमें से फर्स्ट में से कर लिए, दो सेकंड में से कर लिए, ऐसा कभी नहीं करना है। इसमें देखो आपका जो फर्स्ट क्वेश्चन है, यांत्रिक एकता क्या है, इसमें से आपको दस क्वेश्चन है, इनके आंसर आपको देने हैं। ये दो दो नंबर के आपके, है ना। मैक्स वेबर के अनुसार सत्ता के कितने प्रकार हैं, सामूहिक चेतना को परिभाषित कीजिए, मार्क्स के अनुसार सर्वहारा वर्ग का अर्थ क्या है, परंपरागत क्रिया और तार्किक क्रिया में अंतर कीजिए, सांस्कृतिक आधिपत्य का अर्थ बताइए, अतिरिक्त मूल्य से आप क्या समझते हैं, दुर्खीम के अनुसार सामाजिक तथ्य को परिभाषित कीजिए। उसके बाद देखो अगला जो क्वेश्चन है, परंपराओं का द्वंद्व से क्या अर्थ है, और उसके बाद देखो गिडेंस के अनुसार संरचना को परिभाषित कीजिए। इस तरह से आपके ये दो क्वेश्चन देखो 40 नंबर के हो गए, 20 नंबर का फर्स्ट क्वेश्चन है और 20 नंबर का सेकंड क्वेश्चन है। अब देखो आपके पास अगर आप ये दोनों करते हो तो इनमें से आप बड़े वाले जो क्वेश्चन है इनमें से आप एक क्वेश्चन कर सकते हो, मतलब 60 नंबर का आपका पेपर हो जाएगा। तो इस तरह से आपको करना है। इसमें देखो आपका कार्ल मार्क्स के द्वंद्वात्मक भौतिकवाद सिद्धांत को समझाइए, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम में आने की पूरी पूरी संभावना है, अच्छी तरीके से इसको तैयार कर लीजिए। उसके बाद देखो दुर्खीम के श्रम विभाजन सिद्धांत की विवेचना कीजिए, वैदिकरण के संकट पर हेबरमास के दृष्टिकोण का विवेचन कीजिए, आधुनिकता पर गिडेंस के विचारों की विवेचना कीजिए। काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम में आने की पूरी पूरी संभावना है, इसको तैयार कर लेना। उसके बाद देखो सांस्कृतिक विविधताओं पर एक निबंध लिखना है, निम्नलिखित पर संक्षिप्त टिप्पणियां लिखिए, जाति व्यवस्था की विशेषता और राष्ट्रवाद। तो इस तरह का आपका ये पेपर आने वाला है। इनमें ये कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इनको अच्छी तरीके से आप तैयार कर लेना और जिससे आपको एग्जाम में कुछ हेल्प हो सके। और आपके आगे जो पेपर होने वाले हैं उन सब के वीडियो मैं डालता रहूँगा, तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले और बेल आइकन को प्रेस कर ले, जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो एग्जाम के लिए बेस्ट ऑफ लक, धन्यवाद।